जैए श्री राम दोस्तो दोस्तो आज हम बात करेंगे राम दरवार में एक कुत्ते ने किया नहाए श्री राम चंदर जी वनवास के बाद अयोधा से लोटे तो खूब धूमदाम से उनका राजतिलक हुआ बड़े सम्मान के साथ उन्हें आयोधा का राजा बनाया गया राजगद्धी पर बैठने के बाद उन्होंने लक्षमन जी को आदेश दिया हुआ था कि भोजन करने से पहले देखो हमारे दरवार पर कोई भूखा तो नहीं है एक दिन की बात है लक्षमन जी ने स्री रामचंदर जी से कहा मैं अभी आवाज लगा कर आया हूँ कोई भी भूखा नहीं है स्री रामचंदर जी ने कहा दोबारा जाओ और जोर से आवाज लगाओ सायद कोई भूखा रह गया हूँ रामचंदर जी का आदेश पालन करते हुए लक्षमन जी दोबारा बाहर गए और उन्होंने जोर से आवाज लगाई तो कोई आदमी तो नहीं वरन एक कुत्ते को लक्षमन जी ने रोते हुए देखा अंदर आकर उन्हें ने स्री रामचंदर जी से कहा बाहर कोई व्यक्ति भूका नहीं है बलकि एक कुट्टा अवस्य रो रहा है श्री रामचंदर जी ने उस कुट्टे को अंदर बुलाआ और कुट्टे से पूचा तुम रो क्यों रहे हो कुट्टे ने कहा एक ब्राम्मन ने मुझे डंडा मारा है श्री रामचंदर जी ने ब्राम्मन को बुलवाया और उससे पूचा क्या यह कुत्ता सही बोल रहा है ब्राम्मन ने कहा हाँ यह मेरी रास्ते में सो रहा था इसलिए मैंने इसे डंडा मारा है यह कुट्टे जहां तहां लेट जाते हैं इन्हें डंडे से ही मारना चाहिए श्री रामचंदर जी समझ गए कि ब्रामण की ही गलती है परन्तु ब्रामण को क्या कहें सो उन्होंने कुट्टे को पूछा ब्रामण ने तुम्हें डंडा मारा तो तुम क्या चाहते हो तुम्हारा बदले में तुम इन्हें मठादीस बनाना चाते हो, मठादीस बनने से इनकी बहुत सेवा होगी, काफी चेले बन जाएंगे, इससे तुम्हारा क्या फायदा होगा? कुत्ता बोला, मैं भी मठादीस था, मुझसे कुछ गरत काम हुआ, आज मैं कुत्ते की योनी में हूँ, और लोगों के डंडे खा रहा हूँ, ये भी मठादीस बनेगा, फिर कुत्ते की योनी में जाएगा, फिर लोगों के डंडे खाएगा, तो इसकी सजा पूरी हो दोस्तो सनातन धर्म से जुड़ी ऐसी और विरोचक जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें जै स्री राम झाल